अस्सलाम वालेकुम। इमली की Khati Meethi Chatni के लिए 200 ग्राम इमली को पानी में भिगो दीजिए। दो घंटे के लिए भिगो के रखिए बस एक कप पानी में। उसके बाद हाथों की मदद से उसको मसल लीजिए और अच्छी तरह इसका पल्प जो है स्ट्रेनर पर डाल के छान लीजिए। इसका सीक्रेट मसाला बनाएं। एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच ज़ीरे को रोस्ट करके पीस लें। साथ में दो टेबल स्पून के करीब ऑयल डालें, उसमें वन टीस्पून ज़ीरा और उसके बाद 200 ग्राम गुड़ डाल के अच्छे सा इसको पिघला लें। 70 ग्राम चीनी भी डाल लें, इससे अच्छा सा ग्लेज आ जाएगा। उसके बाद सीक्रेट मसाला ऐड करें, वन टीस्पून काला नमक, one teaspoon regular salt, one teaspoon अदरक पाउडर और वन टीस्पून मिर्ची पाउडर डाल दीजिए। आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कीजिए, अच्छे से इसको पकाइए और मेलन सीड को ऊपर से छिड़क दीजिए। कमाल की Khati Meethi Chatni तैयार है। बस रमज़ान में मज़े करें और मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें।